Hello everyone, ASHOK KUMAR OJHA SIR ACADEMY में आपका स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे International Monetary Fund के बारे में, यानी IMF, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन यूनिट से लिया गया है। आज इससे कई पहलुओं, इसके कई पहलुओं से हम लोग अवगत होंगे। इसके साथ साथ इसकी स्थापना, इसके उद्देश्य और इसका गठन, इसमें कितने सदस्य हैं और इसके साथ साथ इसका एसडीआर का क्या डाटा है, इन पहलुओं से हम लोग अवगत होंगे। सो स्टूडेंट्स, वीडियो को आप स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। ओके, हम लोग जान लें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है एक अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक संगठन है। इसे आप गौर करें, क्या है? अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक संगठन है। ब्रेटन वुड सम्मेलन के निर्णयानुसार 27 दिसंबर 1945 को इसकी स्थापना वाशिंगटन में हुई थी, किंतु इसने वास्तविक रूप से 1 मार्च 1947 से कार्य प्रारंभ किया था। वर्तमान स्थिति के अनुसार 189 राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF के सदस्य हैं। नेहरू गणराज्य को 12 अप्रैल 2016 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का 189वां सदस्य बनाया गया था। इसे भी आप गौर करें। ओके, नेहरू गणराज्य है यहाँ पर लिखा हुआ, इसे कितनवां सदस्य बनाया गया था? 189वां सदस्य बनाया गया था। इसके साथ साथ क्रिस्टेलिना जियोर्जीवा 1 अक्टूबर 2019 से, इसे भी आप गौर करें, 2019 से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रबंध निदेशक हैं। हम लोगों ने यहाँ पर जानकारी ले ली कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का गठन कब हुआ था, इसके सदस्य कितने हैं, 189वां सदस्य कौन बना और इसके साथ साथ इसके जो सदस्य बनाया गया था और इसके अध्यक्ष भी कौन, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अध्यक्ष कौन है, इससे भी हम लोग अवगत हो गए। ओके ओके, हम लोग जानेंगे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के क्या-क्या उद्देश्य हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के समझौता अनुच्छेद आर्टिकल्स ऑफ एग्रीमेंट के अनु-, अनुसार इसके प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित है। पहला क्या है? अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को प्रोत्साहित करना, ठीक है। दो नंबर में क्या है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का संतुलन विकास करना। थर्ड नंबर पॉइंट क्या कह रहा है? विनिमय दरों में स्थिरता बनाए रखना, इसे भी आप गौर करें। और इसके साथ साथ फोर्थ नंबर पॉइंट क्या कह रहा है? बहुपक्षीय भुगतानों यानी मल्टीलैटरल पेमेंट की व्यवस्था स्थापित करके विनिमय प्रतिबंधों को समाप्त करना अथवा कम करना। फाइव नंबर पॉइंट क्या कह रहा है, इसे भी आप जान लें। सदस्य देशों के प्रतिकूल भुगतान संतुलन को ठीक करने के लिए अस्थायी तौर पर आर्थिक सहायता प्रदान करना। सिक्स नंबर पॉइंट को भी आप जान लें। अंतर्राष्ट्रीय अदायगी के संकट के समय असंतुलन की मात्रा एवं अवधि में कमी करना। ओके, इसे कई ऑब्जेक्टिव्स हैं, इससे आप अवगत हो गए। ओके, हम लोग जानेंगे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का गठन, सदस्यता एवं पूंजी। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का नियंत्रण एवं प्रबंध एक बोर्ड ऑफ गवर्नर में निहित है। इसके सदस्य देश एक गवर्नर को मनोनीत करता है, जिन्हें मिलकर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का गठन होता है। इस मनोनयन के साथ ही प्रत्येक देश एक वैकल्पिक गवर्नर को भी नियुक्त करता है, जो मुख्य गवर्नर की अनुपस्थिति में मतदान करता है। ओके, आप समझ रहे हैं। अगर मान लीजिए बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का जो गठन हो गया, उसमें अगर गवर्नर नहीं है तो वैकल्पिक गवर्नर को भी रखा जाता है, ताकि जो वास्तविक गवर्नर है उसकी अनुपस्थिति में वैकल्पिक गवर्नर जो है वो कार्य करे। जो मुख्य गवर्नर की अनुपस्थिति में मतदान करता है, प्रत्येक गवर्नर को कितने मताधिकार प्राप्त हों यह उसके देश को प्राप्त कोटा के आधार पर निर्भर करता है। इसे भी आप गौर करें, प्रत्येक गवर्नर को कितने मताधिकार प्राप्त हो यह उसके देश को प्राप्त कोटा के आधार पर निर्भर करता है। ओके, प्रत्येक गवर्नर का 250 मत सदस्य तथा उसके देश को प्राप्त कोटे की प्रत्येक एक लाख एसडीआर पर एक अतिरिक्त मत का देने का अधिकार है। ओके, एक लाख एसडीआर पर एक अतिरिक्त मत देने का अधिकार है। इन दोनों का योग ही सदस्य राष्ट्र के मताधिकार को व्यक्त करता है। इस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में अधिक मत देने का अधिकार धनी एवं औद्योगिक देशों को मिला हुआ है, क्योंकि जिसका एसडीआर ज़्यादा होगा वो ज़्यादा मत देगा, ऐसा यहाँ पर कहा जा रहा है। ओके, क्योंकि उन्हीं के कोटे की राशि अपेक्षाकृत अधिक है। आमतौर पर वर्ष में एक बार यानी सितंबर अक्टूबर में इसके बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की बैठक होती है। इसे भी आप गौर करें, वर्ष में एक बार यानी सितंबर और अक्टूबर में इसके बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की बैठक होती है। ओके, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के संसाधनों में सर्वाधिक महत्व देशों को आवंटित कोटा का है। ओके, जितना ज़्यादा कोटा होगा आवंटित कोटा। ओके, 1971 तक मुद्रा कोष के समस्त कोटास तथा इसके निकाली जाने वाली सहायता राशियों को डॉलर के रूप में व्यक्त किया जाता था। ठीक है, किंतु दिसंबर 1971 से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के समस्त लेन देन विशेष आहरण अधिकार, इसे भी आप गौर करें, यहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 1971 से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के समस्त लेन देन विशेष आहरण अधिकार यानी स्पेशल ड्राइंग राइट्स एसडीआर के रूप में व्यक्त किए जाने लगे हैं। यानी कब से? 1971 से हमने एसडीआर को प्रयोग किया है। ओके, 1971 में एक डॉलर को एक एसडीआर के समान माना गया था। इसे भी आप गौर करें, कब? 1971 में एक डॉलर को एक एसडीआर के समान माना गया था। किंतु डॉलर का मूल्य गिरने के कारण 12 जनवरी 2017 को एक एसडीआर का मूल्य 1.3527 डॉलर था। इसे भी आप गौर करें, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसके डाटा पूछे जाएंगे। कितना था 12 जनवरी 2017 को? 1.3527 डॉलर। वर्तमान में एक एसडीआर का मूल्य लगभग 1.55 डॉलर है। 1 जनवरी 1981 यानी 1981 से एसडीआर का मूल्य सबसे बड़े निर्यातक सदस्य देशों की मुद्राओं, okay, US dollar, euro, yen, okay, आप यहाँ पर एक डाटा दिया गया है, इसे भी गौर करें। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की करेंसी बास्केट 1 अक्टूबर 2016 से प्रतिशत भारांकन और एसडीआर का डिवीजन मूल्य अमेरिकी डॉलर दिया गया है, इसका भारांकन कितना 41.73 और इसका एसडीआर 0.58252। ओके, यूरो में कितना है 30.93 भारांकन है 1 अक्टूबर 2016 को और इसका एसडीआर डिवीजन कितना है 0.38671। चीन की रेनमिनबी, ओके, अब इसके प्रोनाउंसिएशन को देख लेंगे। इसका भारांकन है 10.92 और इसका एसडीआर है 1.0174। जापान का येन भी आप जान लें, 8.33 है इसका भारांकन और इसका एसडीआर है 11.90।
zero. Okay, UK की स्टर्लिंग पाउंड को आप जान लें, जापानी येन तो आप जान ही लिए, अब यूके की स्टर्लिंग पाउंड को आप जान लें 8.09 और इसका भारत इसका जो एसडीआर है 0.85946, यानी टोटल आप अगर इसका 1 अक्टूबर 2016 को भारांकन देखें तो कितना है, 100% है। इसे भी आप गौर करें। ओके, एंड पोलैंड स्टर्लिंग की पिटारी के आधार पर निर्धारित किया जाने लगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में एसडीआर के मूल्य निर्धारण हेतु वैश्विक मुद्राओं की बास्केट में चीन की मुद्रा रेनमिनबी को भी शामिल करने का निर्णय लिया गया है। ओके, चीन की मुद्रा रेनमिनबी को भी शामिल करने का निर्णय लिया गया। एक, एक अक्टूबर 2016 से रेनमिनबी औपचारिक तौर पर इस बास्केट का हिस्सा हो गई है। ओके, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में सदस्य देशों के कोटा, जो जिसे हम लोग हिंदी में अभ्यंशों का निर्धारण एक फार्मूला द्वारा किया जाता है, जो निम्नलिखित प्रकार से है। सबसे पहले हम लोग जान लें, सकल घरेलू उत्पाद का औसत भारांकन 50% है, अर्थव्यवस्था का खुलापन 30% है, आर्थिक परिवर्तनशीलता 15% है, अंतर्राष्ट्रीय रिजर्व 5% है। ओके, सकल घरेलू उत्पाद का मापन 60% भारांकन के साथ बाजार विनिमय दर पर तथा 40% भारांकन के साथ क्रय शक्ति समता द्वारा किया जाता है। इसे भी आप गौर करें, 60% भारांकन के साथ बाजार विनिमय दर और 40% भारांकन के साथ क्रय शक्ति समता द्वारा किया जाता है। ओके, 2 फरवरी 2017 को सर्वाधिक कोटा वाले 11 देशों का कोटा प्रतिशत में निम्नलिखित प्रकार से था। इसे भी आप गौर करें, कब? 2 फरवरी 2017 को कितने देश थे, इसे आप ध्यान दें, और उनका कोटा का प्रतिशत कितना था, इसे भी हम लोग गौर करेंगे। पहला देश का नाम लिखा हुआ यहाँ पर, इसे आप ध्यान दें। पहला देश में आ रहा है संयुक्त राज्य अमेरिका, जिसका कोटा 17.46 था और इसका कोटा एसडीआर कितना था, 82994.2। सेकंड पोजीशन जापान का है, उसका कोटा 6.48 और उसका एसडीआर कितना है, 30820.5। चीन आता है, इसका कोटा 6.41, इसके साथ साथ एसडीआर कितना है, 30482.9। उसके आता है जर्मनी, जिसका कोटा 5.60 और इसका एसडीआर आता है 26634.4। उसके आता है फ्रांस 4.24 और इसका कोटा कितना है, इसे भी आप गौर करें, 20155.1। इसके बाद आता है यूके, इसका कोटा कितना है, यूके का 4.24 और इसका जो एसडीआर है 20155.1। उसके बाद सातवां पोजीशन है इटली का, हम लोग 11 देशों को जानेंगे, 3.17 और इसका कोटा कितना है इसे भी आप गौर करें 15070.0। उसका आता है भारत का, इसे तो आप ध्यान दें 2.76 और इसका कोटा कितना है 13114.4। ओके, इसके बाद स्थान आता है रूस का, रूस का 2.71 है और इसका कोटा कितना है 12903.7। उसका स्थान आता है कनाडा का, कनाडा का 2.32 और इसका कोटा एसडीआर में है 11023.9। ओके, उसके बाद आता है सऊदी अरबिया का, इसे भी आप ध्यान दें, सऊदी अरबिया का कितना है 2.10 और इसका कोटा है 9992.6। ओके, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने अपने सदस्य राष्ट्रों को भुगतान संतुलन को ठीक करने के लिए सहायता हेतु 27 फरवरी 1963 को क्षतिपूर्ति वित्तीय सुविधा यानी कॉम्पेंसेटरी फाइनेंसिंग फैसिलिटी, इसे भी आप गौर करें, डेट यहाँ दिया हुआ है, ओके, स्थापित की। 1974 तथा 1975 में अल्पकालीन तेल सुविधा यानी टेम्प्रोरी ऑयल फैसिलिटी और 1976 में एक ट्रस्ट फंड, ओके, 1976 में एक ट्रस्ट फंड तथा 13 सितंबर 1974 को सदस्यों की विशेष भुगतान संतुलन समस्या के लिए मध्यकालीन सहायता हेतु विस्तारित फंड सुविधा यानी एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी, जिसे हम लोग कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में EFF, की स्थापना की। ओके, मार्च 1986 में संरचनात्मक व्यवस्था सुविधा यानी स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट फैसिलिटी SAF की स्थापना की। ओके स्टूडेंट्स, आपने वीडियो कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।